टेप और रेप टेप पे बात कर रहे हैं फिर रेप पे भी बात करते हैं लेकिन उससे पहले मेरा एक सवाल आप से भी है जो आरोप उन्होंने आपके उपर लगा दिया कि यह आपकी पार्टी के अंदर उनी राजनीती है जिसमें एक खेमा दूसरे खेमे को नीचा दिखाने लिए जानबुच के इस मामले को उठा रहा है क्या यह सच है अगर आप लोकतंत्र लोकतंत्रिक आपकी पार्टी है तो चर्चा करें ना आपस में लेकिन उसका खामियाजा पूरे राजनीती में अगर खेमे बने वे हैं तो वो किस पार्टी के अंदर बने वे हैं अच्छ वो उसमें नहीं शामिल थे रगूजी आपके साथ ही थे वह आपके साथी नहीं थे क्या बताईए आपकी बिलकुल साथी थे और सब जानते हैं कि किन दो लोगों में बाचचीती नहीं है बिलकुल हर दो तीन महीने में वह वही मुद्दा खड़ा हो जाता है कि दिल्ली आप ही के लोग गए थे जगड़ा तो अभी भी चल रहा है तो खेमा खेमे बाजी कौन सी पार्टी में हो रही है वो सब जानते हैं लेकिन दुख इस बात का है कि राजिस्थान को उसका नुकसान नहीं होना चाहिए आप तो अपनी सरकार बचाने में लगे वे और उस कारण आप फोन टैपिंग कर रहे हैं आप बताइए कौन सा आतंगवादी पकड़ा आपने आप बताइए कौई आर्थिक स्कैम बोई कोई बड़ा आपने उजागर करा कुछ नहीं करा आपने तो आपके जो एक साल आपने बोला हम फोन टैपिंग कर रहे थे लेकिन उसका प्राइस्थान की जनता को ये भी तो बताईए क्योंकि पुलीस महिला सुरक्षा में तो नहीं लगी हुई वह आपकी सरकार बचाने में लगी हुई है तो बताईए कि उसमें नतीजा क्या निकला रगुजी राजे सरकार ये कह रही है कि गजेंदर शिंग का फोन टैप सही ह और अशोग गैलोत ने कहा था कि अगर टेप सही नहीं हुआ तो मैं इस्तीफात दे दूँगा आपको अच्छे से याद होगा मुझे यकीन है जो बातें उन्होंने कही थी तो मेरा सवाल ये कि जब आप खुद कहरें कि हमने किसी पॉलिटिकल आदमी का फोन टैप नहीं क था और मुख्यमंत्री ने बाद में कह दिया मुझे सोशल मीडिया से मिला था ये सारा घाल मेल कैसे है कोई घाल मेल नहीं है विदान सभा ऐसा प्लेटफोर्म है जहां पे पूरी जिम्यदारी के साथ मानियों मुख्यमंत्री जी ने विश्वास मत लेने के टाइम कहा था कि राजस्तान में निर्वाचित जनपरतिंदी चाहे MLA हो चाहे MP हो उनके टेप नहीं किये जाते हैं और ना हमने किये हैं और ये जो प्रक्रिया की बात आई है वो प्रक्रिया बताई है इसमें ये ये ट्विस्ट कर रहे हैं अब हमारी पार्टी के अंदरूरी जगड़े की बात कर रहे है राजिये बरण सिंग जी इनको पूछो राजस्तान में धार्मी के आत्रा भी हो रही है बीस MLA लिखके दे रहे हैं कि सदन में हमको बोलने नहीं दिया है राग कोटा में बीजे पी किया एक धड़ा वो कह रहा है हमारी नेता को मुक्यमंत्री का उम्मीद की अभाज को उठाने के लिए राएल गांदी दो दुद्रा करके भी गय है पहले एक கृतना हुई अलवर जिले में मौ राइल गांदी आ के क्यूंत्री चांन Turns और राजस्तान पहला राज़्य है जहां एप्ड़ा यह की निवाजतया की इस की इसंगाते हैं कि एपके सम सच्चा है जूटा है अगर कोई परियादी पुली स्टेशन पर जाएगा तो वहां उसके लिए स्वागत कर्ष बनाए और उसकी एफायर कंपल्सरी कर दी दर्ज करना और अगर फिर भी थाने पर दर्ज नहीं हो एसपी को पावर दिएगे एसपी दर्ज कर सकता है जब ज़्यादा एफायर दर्ज होगी तो एफायर का आखड़ा ज्यादा बढ़ेगा तो आपके जो आखड़े आप बता रहे हो उससे उठाए आपने आखड़े वास्तुरी का परादी कितने हैं उनको क्या कारवाई कोई एफायर ज्यादा दर्ज होती है आप कह रहे हैं हमने स्वागत कक्ष बना दी इसलिए ज्यादा दर्ज होती है सम्मान के साथ एफायर कराते हैं इन्हीं राजवर्दन राठोर ने ट्वीट किया है आपकी सब्सक्राइब बड़ा गंबीर आरूप लगाते हुए की आपने जवाब नहीं दिया कोई बात ने इसर लेकिन आप स्वागत ऑर थाने ममें गर्यार्शन की बात कर रहे हैं शुट है थाने हमाने Aa करें क्यूंद इसलिए जांच कराने क्या विश्यकता नहीं लंगिक शामने आई ए बतौर सरकार जिना जाच के आपने गोशित कर दिया कि यही है ना खाता ना बही जो आप कह दें वो सही के रेमारे